अब थोड़ा सा Engeecon ऑनलाइन अकाउंट का एक ओवरव्यू कर लेते हैं कि आप लॉगिन कैसे करोगे, Lectures किस तरीके से अटेम्प्ट करोगे, Practice Tests कैसे अटेम्प्ट किए जाते हैं और उसके बाद उनकी डिस्कशन कैसे ली जाती है। तो जब आप अपनी फ़ी जमा करवा के ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिल कर लेते हो ऑन Engeecon वेबसाइट, तो विद इन 24 आवर्स आपने जो अपना ईमेल फॉर्म में मेंशन किया होता है उस पर आपको एक ईमेल आता है Engeecon की तरफ से इस किस्म का, जिसका ईमेल सब्जेक्ट होता है आपका Engeecon अकाउंट 2020 Details, और जिस ईमेल से आपको ये ईमेल आता है वो है engeecon.help@gmail.com। उसमें एक आपका अपना एक यूनिक यूज़र नेम, पासवर्ड और लॉगिन लिंक होता है। आपने अपनी ये Details किसी और के साथ शेयर नहीं करनी, क्योंकि अगर आप मल्टीपल डिवाइसेस पे ये Details डालोगे तो ऑटोमेटिकली आपका ये जो यूज़र नेम और पासवर्ड है ये ब्लॉक हो जाएगा। आपने इस ईमेल को अच्छे तरीके से पढ़ लेना है और इस ईमेल में एक गाइडलाइन वीडियो भी होगी जो आपने ज़रूर देखनी है अपने आप को लॉगिन करने से पहले। जब आप अपने इस लॉगिन लिंक पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से एक लॉगिन पेज जो है आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। आप इसमें अपना यूज़र नेम और पासवर्ड जो आपकी ईमेल में मौजूद है कॉपी पेस्ट कर कर इस लॉगिन बटन पर क्लिक करके अपने अकाउंट में लॉगिन हो सकते हो। तो लॉगिन करने के बाद इस तरीके से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। आपने सीधा यहाँ पे मौजूद Engeecon अकेडमी और ये जो घर का निशान बना हुआ है इस बटन पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से आपका डेटा आपको विजिबल हो जाएगा। इस टाइम Engeecon अकेडमी के दो पैकेजेस चल रहे हैं। पहला पैकेज ये है कि जिनमें आपको कंप्लीट Online Lectures और Practice Tests दिए जाते हैं। मतलब इन Lectures और Practice Tests की मदद से ETEA के जितने भी Concepts हैं, hint, trick, shortcut, each and everything आपको एक्सप्लेन कर दी जाती है और आपको प्रैक्टिस भी करवा दी जाती है। इसकी फ़ीस है रुपीज़ 8000। ये लिमिटेड टाइम ऑफर है, लॉकडाउन की वजह से हमने अपनी फ़ी इंक्रीज़ नहीं की, जो जैसे ही मुल्क के हालात ठीक होंगे तो ऑटोमेटिकली ये फ़ी इंक्रीज़ हो जाएगी। इसके अलावा जो अकाउंट आपको मिलेगा, जब तक आपका ETEA नहीं हो जाता आप उस अकाउंट को यूज़ कर सकते हो, उसके Lectures देख सकते हो, उसके Practice Tests अटेम्प्ट कर सकते हो और तमाम Practice Tests जो हैं with updated with the explanations and discussions हैं, यानी हर MCQs के बाद आपको उसके रेलेवेंट हिंट Tricks ज़रूर मिलेंगे। इसके अलावा मेजॉरिटी बच्चे ये डिमांड कर रहे थे जिन्होंने कहीं और अकेडमी ज्वाइन कर रखी है या उन्होंने ऑलरेडी अकेडमी कर रखी है या वो रिपीटर्स हैं कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ Practice Tests चाहिए। तो इसी अकाउंट में एक और अकाउंट क्रिएट हो गया है जिसमें इस लेक्चर को एक्सक्लूड करके सिर्फ Practice Tests को एक्टिवेट कर दिया गया है। इस अकाउंट की फ़ी रुपीज़ 5000 है। आप इस अकाउंट को भी जब तक आपका ETEA नहीं हो जाता इस्तेमाल कर सकते हो। तो Engeecon अकाउंट में जितने भी MCQs हैं आप उनको आराम से एक्सेस कर सकोगे। इस टाइम पे Engeecon में मोर देन 18,000 MCQs मौजूद हैं विद Explanations।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से आप लास्ट ईयर के अगर रिजल्ट्स देखो तो ETEA 2019 में टॉप 10 में Engeecon के 6 स्टूडेंट्स थे। और अगर आप ओवरऑल रिजल्ट्स देखो तो अल्हम्दुलिल्लाह पब्लिक सेक्टर में मोर देन 400 प्लस सीट्स Engeecon स्टूडेंट्स के पास थी। इसके अलावा आप जितने भी टॉपर्स हैं या क्वालिफायर्स हैं, अगर उनके फीडबैक देखो, चाहे वो Entry Test 2018 के टॉपर्स हों, Entry Test 2019 के टॉपर्स हों या बोर्ड टॉपर्स हों, सब ने Engeecon Practice Test को हाईली रिकमेंड किया है। टॉपर्स के ये रिव्यू मैं ऊपर एक पीडीएफ में भी अपलोड कर देता हूँ वीडियो डिस्क्रिप्शन में, ताकि आप आराम से इस चीज़ को पढ़ सको। मैं भी स्टूडेंट्स को Engeecon Practice Test highly recommend करता हूँ, क्योंकि इसमें आपको हर किस्म का MCQs मिलेगा, चाहे वो कॉन्सेप्चुअल MCQs हो, रिलेशन बेस्ड MCQs हो, सिचुएशन बेस्ड MCQs हो, नॉलेज बेस्ड MCQs हो, बुकिश MCQs हो, इंटर रिलेटेड MCQs हो, हर तरह का MCQs आपको यहाँ प्रैक्टिस करवा दिया जाता है। तो फिर मेन टेस्ट में चाहे आपको पेपर 2019 जैसा मिले, 18 जैसा मिले या 17 जैसा मिले, आप उसके लिए कंप्लीटली रेडी होते हो। इसके अलावा Engeecon में आपको बेहतरीन प्रोवाइड किया जाएगा अल्लाह के करम से इंशाल्लाह। जो आपको पढ़ाया जाएगा, जिस चीज़ की आपको प्रैक्टिस करवाई जाएगी, आपका पेपर Entry Test पेपर उसी में से होगा। इंशाल्लाह लॉकडाउन के बाद हम एक प्रॉपर अपना टेस्ट शेड्यूल अनाउंस करेंगे। जो टेस्ट हम टेस्ट सेंटर्स में लेंगे, टेस्ट सेंटर्स और Practice Test की डिटेल्स लॉकडाउन के फ़ौरन बाद अनाउंस कर दी जाएंगी। एज लॉकडाउन की फ़िलहाल कोई मुद्दत मुकर्रर नहीं है, इसी वजह से हमने Online Practice Test का अकाउंट भी जनरेट कर लिया है, जिसकी तमाम तफसीलात इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दी जाएंगी और साथ में डेमो भी दिखा दिया जाएगा। तो आई स्ट्रांगली सजेस्ट that कि जब तक लॉकडाउन चल रहा है आप इस Online Practice Test अकाउंट से अपनी प्रैक्टिस कंटिन्यू रखो। तो जब आप अपने अकाउंट में लॉगिन करते हो तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इंग्लिश और अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो तो मैथमेटिक्स की टैब्स बनी होती हैं। इनमें मौजूद तमाम Lectures, तमाम Practice Tests आप एक्सेस कर सकते हो अगर वो एक्टिवेट हो चुके हैं अकॉर्डिंग टू योर शेड्यूल 2020 जो आपकी ईमेल में था। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ फिजिक्स पे क्लिक करता हूँ तो इसके जितने भी चैप्टर्स हैं वो मेरे पास डिस्प्ले हो जाएंगे। अब फॉर एग्जांपल मैं इसमें से कोई चैप्टर ओपन करता हूं, जैसे चैप्टर नंबर 11 ओपन कर लिया, तो इस तरीके से उस चैप्टर की रेलेवेंट इंफॉर्मेशन आपके पास होगी कि इसमें क्या क्या मौजूद है और इस, इसको किस तरीके से पढ़ना है। और उसके अलावा हर टॉपिक, हर Entry Test कॉन्सेप्ट, हर हिंट एंड ट्रिक को डिस्कस किया जाएगा जो भी इस चैप्टर में ETEA के हवाले से इम्पॉर्टेंट है, इस तरीके से। या फॉर एग्जांपल अगर आपने सिर्फ और सिर्फ टेस्ट एक्सेस करने हैं या वो बच्चे जो Practice Test के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे उनके अकाउंट में ये वाला टैब होगा, फिजिक्स 2020 टेस्ट। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो जितने भी चैप्टर्स हैं उनके Practice Test आपके सामने डिस्प्ले हो जाएंगे। आप अपनी मर्ज़ी का कोई भी चैप्टर जो है वो ओपन कर सकते हो तो उसका टेस्ट आपके सामने जनरेट हो जाएगा। और दूसरी खसूसियत ये होगी कि इन टेस्ट लिंक्स पे आप जितनी दफ़ा क्लिक करोगे आपका जो टेस्ट जनरेट होगा उसमें आपको नए नए MCQs मिलेंगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं चैप्टर नंबर 11 के MCQs पे क्लिक करता हूं तो मेरा एक टेस्ट जनरेट होगा। उसको सॉल्व करने के बाद, सबमिट करने के बाद अगर मैं दोबारा आके चैप्टर नंबर 11 के टेस्ट पे क्लिक करूंगा तो मेरा एक और टेस्ट जनरेट होगा जिसके MCQs पुराने MCQs से डिफरेंट होंगे। फॉर एग्जांपल मैंने अपना टेस्ट ओपन कर लिया, यहाँ पे अपना यूज़र नेम लिख के स्टार्ट क्विज कर लिया। इस तरीके से मेरे पास डिफरेंट MCQs डिस्प्ले होते रहेंगे। अगर फॉर एग्जांपल मैं कोई MCQs का आंसर देता हूं और उसके बाद उसको चेक करता हूं तो यहाँ पे ये मुझे बता देगा कि आपने अगर ये आंसर लिखा था तो ये रॉन्ग है और ये ग्रीन वाला राइट है, और नीचे उसकी एक्सप्लेनेशन भी आ जाएगी। इसी तरीके से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कोई आंसर देता हूँ और उसको चेक करता हूँ तो ये फिर उसने मुझे डिस्प्ले कर दिया कि मैंने जो मार्क किया था वो रेड हो गया, मतलब वो गलत था, सही आंसर डी था और उसकी एक्सप्लेनेशन हमारे सामने आ गई। इसी तरह आप तमाम अपने MCQs जो है वो सबसे पहले मार्क कर सकते हैं और फिर उसके बाद उनको चेक कर सकते हैं, तो आपको उनकी एक्सप्लेनेशंस भी साथ साथ मिलती रहेंगी और सॉफ्टवेयर आपको हेल्प आउट भी करता रहेगा कि आपका ये MCQs सही है या गलत है। बेसिकली ये जो चैप्टर वाइज MCQs होते हैं ये कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए होते हैं, ताकि आप अपना कॉन्सेप्ट और ये टॉपिक बार बार रिवाइज कर सको। फॉर एग्जांपल एक सवाल आपने पढ़ा, उसके बाद उसका आपको जो सही आंसर लगा मार्क किया, उसके बाद उसे चेक किया, तो इससे ये हो जाएगा कि आपके कॉन्सेप्ट्स मज़ीद रिफाइन होते रहेंगे और जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे ट्रिक्स Hints वगैरह होंगी वो भी आपको ये समझ आ जाएगी कि अगर आपके पास कोई हिंट है, ट्रिक है या शॉर्टकट है तो उसको MCQs में कैसे पूछा जा सकता है और कैसे MCQs में उन ट्रिक्स को इम्प्लीमेंट करके आंसर निकाला जा सकता है। इसी तरह एक टेस्ट को सॉल्व करने के बाद अगर मैं उसी चैप्टर का दोबारा से एक टेस्ट ओपन करूंगा और यहाँ पे अपना यूज़र नेम लिख के इसको स्टार्ट करूंगा तो इस तरीके से मुझे न्यू MCQs मिलेंगे। अब इसी तरह सेम मेथडोलॉजी पे हम लोगों की केमिस्ट्री भी होगी। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे जितने भी इसमें चैप्टर्स हैं वो तमाम आपके सामने डिस्प्ले हो जाएंगे। और फॉर एग्जांपल अगर मैं कोई चैप्टर ओपन करता हूँ, जैसे चैप्टर नंबर 16 ओपन कर लिया, अब यहाँ पे इस चैप्टर की डिस्क्रिप्शन होगी जो आपने ज़रूर पढ़नी है। दूसरी इसकी खसूसियत ये होगी कि वो तमाम चीज़ें जो आपकी किताब में अच्छे तरीके से एक्सप्लेन नहीं हैं और ETEA में पूछी जाती हैं या कोई ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपकी किताब में नहीं हैं लेकिन ETEA में पूछे जाते हैं, वो आपको इन Lectures और इन Practice Tests की मदद से एक्सप्लेन कर दिए जाएंगे। मतलब आपको खुद फेडरल पंजाब ए लेवल्स पे छलांग मारने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट इस Engeecon को ही फॉलो करो, जो एडिशनल चीज़ होती है वो आपको यहाँ पे कंप्लीट करवा दी जाती है। अब जैसे ये चैप्टर काफ़ी लेंथी था तो आप देख सकते हो कि इसके जो Lectures हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि एक कंप्लीट ETEA Preparation है, इसमें ईच एंड एवरी पॉइंट को डिस्कस किया जाता है, जस्ट सेलेक्टिव टॉपिक्स नहीं होते, ये कंप्लीट कोर्स प्रिपरेशन करवाते हैं हम। इसी तरह इस चैप्टर के आखिर में आपको यहाँ पे उस चैप्टर का Practice Test मिल जाएगा। जैसे मैंने ऊपर भी जिक्र किया, आप यहाँ से भी अटेम्प्ट कर सकते हो इस Practice Test को।
या फिर आप यहाँ पे इधर ऊपर जाकर इस टेस्ट का लिंक ओपन करके अपनी मर्जी का कोई भी टेस्ट जो है वो डायरेक्टली भी अटेम्प्ट कर सकते हो। इसी मेथडोलॉजी पे आपका बायो, इंग्लिश और मैथमेटिक्स भी अपडेट होगा। इसके अलावा आपके अकाउंट में एक यूनिक टैब होगा practice test series medical 2020। हमने 2019 एंड 2020 में ETEA मेडिकल के लिए बहुत सारे टेस्ट करवाए थे इन पेशावर टेस्ट सेंटर। तो वो तमाम टेस्ट जो हमने करवा लिए हैं इन पेशावर टेस्ट सेंटर, जब आप इसको ओपन करोगे तो वो टेस्ट भी आपके सामने डिस्प्ले हो जाएंगे। मतलब आप इसको ओपन करके नीचे आए तो इस टैब के अंदर जितने भी आपके 2019 के टेस्ट हैं वो अवेलेबल होंगे। इस टैब के अंदर जो 2020 के टेस्ट थे फर्स्ट ईयर के वो अवेलेबल होंगे, और इसके अंदर जो सेकंड ईयर के 2020 के हमने टेस्ट करवाए थे इन पेशावर टेस्ट सेंटर वो अपडेट होंगे लॉकडाउन से पहले। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कोई पोर्शन इसमें ओपन करता हूँ तो इस तरीके से उस पोर्शन में मौजूद जितने टेस्ट हैं उनका सिलेबस है, उनका लिंक और उनका टेस्ट, उनका पासवर्ड मेरे सामने डिस्प्ले हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर मैंने ये सिलेबस कवर कर लिया है तो यहाँ ये टेस्ट मैं ओपन कर सकता हूँ और अपनी प्रैक्टिस कर सकता हूँ कि ETEA के हवाले से टाइम मैनेजमेंट या कॉन्सेप्चुअल मेरी कितनी प्रैक्टिस हो चुकी है। इसी तरह आप देख सकते हो कि हर टेस्ट का एक अपना सिलेबस होगा, एक अपना टेस्ट लिंक होगा और साथ में एक अपना पासवर्ड होगा। तो ये हमारे पास 2019 के टेस्ट थे और उनके लिंक्स थे और उनका सिलेबस था। इसी तरह जो टेस्ट हमने 2020 में पेशावर टेस्ट सेंटर में करवाए थे, आप उस पोर्शन को भी ओपन करके उसके अंदर जो टेस्ट हैं वो मौजूद हैं, उनका सिलेबस भी मौजूद है, आप अपनी तैयारी खुद ही कर सकते हो। तो इस तरीके से मेरा जो टेस्ट है ओपन हो गया है। यहाँ पे यूज़र नेम डाल के मैं अपना टेस्ट स्टार्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका ढाई घंटे का टाइमर होगा और सेम आपके पास 200 MCQs होंगे। ये 200 MCQs distribution है, ये सेम ETEA टाइप की होगी, like same topic selection, difficulty level, same type of MCQs, same type of आपके पास सब्जेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन। लाइक आपने ये अपना क्वेश्चन नंबर वन यहाँ से आप ओपन कर सकते हो, आपने ओपन किया, इसको सॉल्व किया, उसके बाद आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले गए, इसको सॉल्व किया, उसके बाद तीसरे क्वेश्चन पे चले गए, इसको सॉल्व किया। तो ये जो डिटेल्ड practice test होंगे इनमें आप देख रहे हो यहाँ पे आपके पास चेक का बटन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ होती है कि आपने अपनी प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट और अपनी प्रिपरेशन चेक करनी होती है। तो जब आप ये 200 के 200 MCQs को आंसर कर दोगे या आपका टाइम ख़त्म हो जाएगा, ऑटोमेटिकली ये टेस्ट फिनिश हो जाएगा। फिनिश पे क्लिक करने के बाद आप अपने रिजल्ट्स भी देख सकते हो, जितने बच्चों ने ये टेस्ट अटेम्प्ट किए उनके रिजल्ट्स भी आपके पास एवरेज एक आ जाएगा और तमाम इस पेपर की डिस्कशन एक्सप्लेनेशन भी आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगी। तो आप इन टेस्ट को उसी टाइम पे अटेम्प्ट करो जब आपका रेलिवेंट सिलेबस हो गया हो और आप बिल्कुल तैयार हो इन टेस्ट को अटेम्प्ट करने के लिए, ताकि अपने आपको टाइम मैनेजमेंट एंड कॉन्सेप्ट्स और पेपर हैंडलिंग का भी साथ साथ अंदाज़ा होता रहे।
ये Engeecon Account Overview था जिसमें मैं प्रॉपरली कोई Lectures प्ले नहीं कर सका या आपको MCQs दिखा नहीं सका। बाकी आप हमारी मेन वेबसाइट पे आ सकते हैं www.engeecon.com, ऊपर डिस्क्रिप्शन में भी इसकी डिटेल्स मेंशन है। तो यहाँ पे मौजूद डेमो है, डेमो में हमने तमाम सब्जेक्ट्स का एक एक चैप्टर अपडेट किया हुआ है। फॉर एग्जांपल अगर मैं केमिस्ट्री के डेमो पे क्लिक करता हूँ, इस पे हमने केमिस्ट्री का चैप्टर टू डेमो के तौर पर अपडेट किया हुआ है। आप आराम से इसके वीडियो Lectures को देख सकते हो। इन तमाम वीडियो Lectures के नीचे इसी चैप्टर के MCQs भी अपडेटेड हैं। तो इस टेस्ट को ओपन करने से पहले सबसे पहले आप ये गाइडलाइन वीडियो देख लो, उसके बाद स्टार्ट को इस पर क्लिक कर लो। तो इस तरीके से इस चैप्टर में जो MCQs थे वो आपके सामने डिस्प्ले हो जाएंगे। अगर आप फॉर एग्जांपल यहाँ पे पहले MCQs पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे MCQs आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। उसी तरीके से आपने अपनी मर्जी का कोई ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद चेक कर लिया तो ये आपको दिखा देगा कि आपने ये जो आंसर सेलेक्ट किया था वो गलत था, सही आंसर ये था, और नीचे उसकी एक्सप्लेनेशन, हिंट ट्रिक या कॉन्सेप्ट या शॉर्टकट अगर हुए तो वो भी आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। इसी तरह अगर आप दूसरा MCQs चेक करते हो, अपना कोई ऑप्शन आप इसमें से सेलेक्ट करते हो, उसके बाद उसको चेक करते हो तो ऑलरेडी उसकी इस तरीके से एक्सप्लेनेशंस आपके सामने डिस्प्ले होती रहेंगी। तो इस तरीके से जब आप हमारे MCQ सॉल्व करोगे और उनकी एक्सप्लेनेशंस नीचे देखोगे तो आपको आइडिया हो जाएगा the quality of MCQs at Engeecon and why toppers recommend Engeecon practice test. इसके अलावा admission procedure is quite simple. Like यहाँ पे एक टैब बना हुआ है online admissions lectures plus practice test, जिसमें आपको Lectures प्लस Practice Test मिलेंगे जिसकी फ़ीस आठ हज़ार रुपये है। और अगर आपको सिर्फ Practice Test चाहिए तो आप इस टैब पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हो जिसकी फ़ीस जो है पाँच हज़ार रुपये है। और इस अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ आपको Practice Test मिलेंगे, मतलब सारा वही अकाउंट होगा, जस्ट Lectures नहीं होंगे इसमें। अगर मैंने इस पर क्लिक किया तो इस तरीके से मज़ीद डिटेल्स ओपन हो जाएंगी। Registration Procedure काफ़ी सिंपल है, तीन मेथड हैं, आप तीनों मेथड में से जो आपको सबसे आसान लगे आप उसके थ्रू अपनी फ़ी जमा करवा सकते हो। लाइक ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू आप पैसे जमा करवा सकते हो, ईजी पैसा के थ्रू आप पैसे जमा करवा सकते हो, और HBL की कोई भी ब्रांच जो आपके घर के करीब हो वहाँ विजिट करके भी आप पैसे जमा करवा सकते हैं। जब आप फीस सबमिट कर लेंगे तो इसी के नीचे ये ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म है, आपने ये फॉर्म फिल कर लेना है और यहाँ पे सबमिट कर लेना है। जब ये फॉर्म सबमिट आप कर लोगे तो विद इन 24 आवर्स टीम आपको आपकी लॉगिन डिटेल्स ईमेल भी कर देगी और एसएमएस भी कर देगी। सिमिलरली आपको अगर सिर्फ Practice Test चाहिए तो उसकी फ़ीस सबमिशन के भी तीन मेथड हैं जो आपको आसान लगे आप उसके थ्रू फीस सबमिट करवा सकते हो और इसकी फ़ी फाइव थाउजेंड है। उसके बाद आपने ये ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिल कर लेना है और इसकी भी सेम मेथडोलॉजी होगी। जब ये फॉर्म आप सबमिट कर लोगे तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपकी लॉगिन डिटेल्स आपके ईमेल और आपको एसएमएस कर दी जाएंगी।
अगर इसके अलावा आपके कोई क्वेश्चंस हों तो feel free to contact us on this WhatsApp number zero three four three nine zero three seven zero eight nine, या इसके अलावा आप हमारे फेसबुक पेज पे भी इनबॉक्स कर सकते हैं। इसके अलावा जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं एडमिशन्स के या डेमो के, वो ऊपर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद हैं। ये अपना बहुत ख्याल रखिएगा और इतना याद रखिएगा कि काम ख़त्म करने से ख़त्म होता है, जस्ट डरने या टेंशन लेने से ख़त्म नहीं होता। तो कोशिश करें कि रोज़ाना कुछ ना कुछ ज़रूर पढ़ें, चाहे दो न्यूमेरिकल पढ़ें, चाहे किताब के चार पेजेस ही पढ़ें, लेकिन पढ़ें ज़रूर। लाइक आप अगर किसी दिन कुछ नहीं पढ़ते तो वो चीज़ हफ्तों में कन्वर्ट हो जाती है और वो हफ्ते महीनों में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो कोशिश करो कि डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ ज़रूर पढ़ो ताकि आपका एक जो रूटीन है वो बना रहे। So be confident, motivated and best of luck for your preparation.